Hello everyone, welcome to this video, welcome to LLB वाला। तो गाइस चलिए बिना समय गवाए जानते हैं आज की इंपॉर्टेंट daily legal news. तो गाइस जो सबसे पहली खबर निकल के आ रही है वो रिलेट करती है टू Arvind Kejriwal, जो कि दिल्ली के अभी सीएम हैं, अभी बेल पे बाहर हैं till 1 June for election campaigning. आप जानते हो कि ये दिल्ली एक्साइज लिकर पॉलिसी जो स्कैम हुआ था उसमें ये अरेस्ट हुए थे मार्च में और तब से जाके ये जेल में हुआ करते थे। हालांकि काफ़ी मशक्कत करने के बाद बेल मिल जाती है, वो भी किस लिए? ताकि ये इलेक्शन में जाके आम आदमी पार्टी की तरफ से जाके वहां पे वोट मांग सके, अपनी कैंपेनिंग कर सके। हालांकि कोर्ट ने इनके ऊपर थोड़ी बहुत कंडीशंस भी लगाई थी, 5 कंडीशंस लगाई थी जो इनको वायलेट नहीं करनी चाहिए, नहीं तो इनकी जेल में वापसी हो जाएगी। वो 5 कंडीशंस क्या हैं वो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में डिस्कस किया हुआ है, अगर आपको जानना है तो आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। हालांकि कंडीशंस में मोटी मोटी supreme court ने यही बात बोली थी कि आप अपनी चीफ मिनिस्टर के पद का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो, जो आपकी ऑफिशियल ड्यूटीज है वो आप परफॉर्म नहीं कर सकते हो, बाकी आप बाहर जाके कैंपेनिंग करिए, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब यहाँ पे इनको बेल दी गई थी 1 जून के लिए। 4 जून को आप जानते हो इलेक्शन का रिजल्ट आने वाला है, तो 1 जून तक इनको कैंपेनिंग की आज़ादी दी थी। अब ये एक नया एप्लीकेशन लेके आए हैं supreme court में और इनकी डिमांड ये है कि ये जो मेरी जो बेल का जो ड्यूरेशन है उसको एक हफ्ते से आप और एक्सटेंड कर दीजिए और हमको एक्सटेंशन चाहिए टिल जून 8। क्यों चाहिए, रीज़न क्या बताया है? रीज़न ये बताया है कि मुझे कुछ मेडिकल टेस्ट करवाने हैं जिसके लिए मुझे एडिशनल एक हफ्ते का समय चाहिए। अभी तक गाइज इनके केस में यही अपडेट है। अब supreme court इस एप्लीकेशन का क्या करेगी, क्या इनका एक्सटेंशन स्वीकार करेगी या नहीं, जैसी news आएगी आपको अगले एपिसोड में देखने को मिल जाएगा। वैसे आपको क्या लगता है इलेक्शन 2024 कौन जीतेगा? अब इसके बाद गाइस जो खबर है वो भी बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, जो कि निकल के आ रही है WBNUJS, जो कि एक नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है। तो वहाँ पे बहुत ही बड़ा मतलब इस समय बवाल सा मचा हो रखा है, क्योंकि इस यूनिवर्सिटी की एक फीमेल एसोसिएट प्रोफेसर हैं, उन्होंने इस यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर जिनका नाम NK चक्रवर्ती है, उनके ऊपर इन्होंने सेक्सुअल हरासमेंट के चार्जेस लगा दिए हैं। इनका कहना है कि ये मेरे साथ काफ़ी समय से सेक्सुअल हरासमेंट करते हुए आ रहे हैं, 2019 से इसकी शुरुआत हुई थी, 2023 तक चली और अब इन्होंने इनके अगेंस्ट में कंप्लेन कर दी है। कंप्लेन फिर जाती है लोकल कमेटी के पास, लोकल कमेटी इनकी कंप्लेन को रिजेक्ट कर देती है। फिर ये मैटर जाता है कैलकाटा हाई कोर्ट के पास। कैलकाटा हाई कोर्ट का कहना है कि यहाँ पे लोकल कमेटी को ऑन the face value ऐसी रिजेक्ट नहीं कर देना चाहिए था कंप्लेन को और इनके एलिगेशंस को एक्सेप्ट करना चाहिए था। अब यहाँ पे वेस्ट बंगाल NUJS की जो स्टूडेंट बॉडी है जिसका नाम स्टूडेंट जूरिडिकल एसोसिएशन है, उसका भी बहुत बड़ा रोल आ रहा है। इतना बड़ा रोल आ रहा है कि उन्होंने लेटर लिख दिया है to the chief justice of India DY Chandrachud ji और उनसे गुहार लगाई है कि आप इस मैटर का थोड़ा नोट लें, संज्ञान लें, इसमें कुछ करें, क्योंकि जो हमारी डिमांड्स है वो बिल्कुल ही जस्टिफाइड है। क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता है तो वेस्ट बंगाल NUJS की रेपुटेशन भी डाउन होगी, प्लस जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी ये एनवायरनमेंट सेफ सा नहीं रहेगा। इसके अलावा जो एसोसिएट प्रोफेसर हैं जिन्होंने यहाँ पे कंप्लेन किया है वाइस चांसलर के ऊपर, उनका कहना है कि उनको बहुत तरीकों से VC साहब ने परेशान करने की कोशिश की है, सैलरी में डिलेज हुए हैं, प्रमोशन नहीं हुआ है, प्रमोशन की अपॉर्चुनिटीज को रोका गया है, प्लस यहाँ पे इनको धमकियां भी दी गई हैं फ्रॉम वाइस चांसलर। और ये जो सिलसिला था ये 2019 सितंबर से चलता हुआ आ रहा था टिल दिसंबर 2023, और अब ये अपनी हिम्मत जुटा के यहाँ पे कंप्लेन की है। अब बेसिकली यहाँ पे गाइज मैं आपको थोड़ा लॉ बता देता हूँ। तो देखिए, sexual harassment at work place से एक लॉ है हमारे पास जो कि इससे डील करता है, which is sexual harassment of women at work place 2013, जिसको पॉश एक्ट के नाम से भी जाना जाता है। ये बेसिकली विशाखा गाइडलाइंस के ऊपर ही इसको फ्रेम किया गया था, जो कि supreme court ने एक केस में दिया था। जब तक यहाँ पे सरकार यहाँ पे कानून नहीं बनाती है तब तक वो गाइडलाइंस यहाँ पे लागू हुआ करती थी। अब यहाँ पे इस एक्ट के अंदर क्या डिटेल्ड में प्रोसीजर्स हैं, क्या इसमें पेनल्टीज है, क्या पूरा प्रोसीजर है, कंप्लेन अगर करनी है तो कहाँ करनी है, कैसे करनी है, ये सब कुछ मैंने एक वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। अगर आपको ये सारी चीज़ें जाननी है तो आप उसको चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं इस लेटर के बारे में और क्या क्या डिमांड्स की है इस स्टूडेंट बॉडी ने from the chief justice of India DY Chandrachud. अब इन पॉइंट्स की क्लिपिंग्स मैं स्क्रीन पे लगा दूंगा, आप उसको पॉज करके पढ़ सकते हो। तो देखिए, जो पहला पॉइंट है वो ये कहता है कि जो विक्टिम है यहाँ पे एसोसिएट प्रोफेसर, उनके साथ और भी ज़्यादा अन्याय नहीं होना चाहिए, उनका फर्दर हैरेसमेंट नहीं होना चाहिए और इस केस में एक थॉरो अनबायस्ड इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए अगेंस्ट the vice chancellor. दूसरी बात यह है कि ये जो वाइस चांसलर साहब हैं उनको अपनी ऑफिस से सस्पेंड कर देना चाहिए, वो कोई भी ड्यूटी नहीं करेंगे अपनी पोस्ट की जब तक ये इन्वेस्टिगेशन नहीं कंप्लीट हो जाती है। तीसरा पॉइंट ये है कि ये जो वाइस चांसलर साहब हैं ये प्रोसीडिंग की मतलब बिल्कुल भी उसके साथ इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, प्लस जो ईसी की जो मीटिंग्स होती है उसका ये भाग नहीं बनेंगे, और प्लस इससे पहले जो ईसी ने एक डिसीजन दिया था अगेंस्ट this associate professor उसको साइड कर देना चाहिए। इसके अलावा जो चौथा पॉइंट है वो ये कहता है कि जो वीसी साहब ने एक कमेटी बनाई थी against this female associate professor उसको भी हटा देना चाहिए। और पांचवा पॉइंट ये है कि अगर वीसी साहब एक्सटेंशन मांगते हैं अपनी ड्यूटीज को पूरा करने के लिए एज वीसी तो उसको भी डिनाई कर देना चाहिए। तो गाइज ये पूरा पॉइंट है जो इस लेटर में डिमांड किया गया है from the chief justice of India. अब इसमें आगे जो फर्दर डेवलपमेंट्स होंगे जैसे भी आएंगे मैं आपको तुरंत बता दूंगा। तो अगर आप चैनल पे नए हो तो आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और इस मैटर पे आपका क्या सोचना है आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब इसके बाद गाइस जो खबर निकल के आ रही है वो Allahabad High Court से निकल के आ रही है रिगार्डिंग ICICI bank. अब गाइस यहाँ पे Allahabad High Court ने ICICI bank को काफी ज्यादा डांटा है। क्यों डांटा है? क्योंकि देखिए एक लोन का केस होता है, एक व्यक्ति होते हैं राहुल सिंह नाम के। अब ये एक अमेरिकन सिटीजन होते हैं, इनके पास OCI card भी होता है और बेसिकली इन्होंने एक लोन लिया था ICICI bank से from its Noida sector branch. तो इनकी एक नोएडा ब्रांच से ये लोन लेते हैं, हाउस लोन लेते हैं, and according to Rahul Singh and उनके डॉक्यूमेंट्स जो उन्होंने सबमिट किए कोर्ट में उसके हिसाब से इन्होंने लोन को पे कर दिया था, प्लस जितना इंटरेस्ट बन रहा था उसकी भी पूरी पेमेंट कर दी थी। लेकिन दिक्कत यहाँ पे ये होती है कि लोन के पेमेंट के बाद भी ये जो ICICI bank के जो ऑफिशियल्स होते हैं ये इनको परेशान करना स्टार्ट कर देते हैं। अब परेशान ऐसे करते हैं कि बैंक ये दिखाती है कि बैंक का कहना ये है कि इन्होंने अभी भी लोन का पेमेंट नहीं किया है, प्लस जो इनका सिविल रेटिंग था उसमें दिखा रहा था लोन पेमेंट नहीं हुआ है, सिविल स्कोर भी इनका डाउन हो रहा था। और प्लस यहाँ पे बैंक अनदर लेवल पे चली जाती है, तब चली जाती है जब 2013 में बैंक अपने दो रिकवरी एजेंट्स को इनके घर भेज देती है। अब रिकवरी एजेंट्स तो आप जानते ही हो, वही जैसा आप मूवी में देखते नहीं हो, हफ्ता लेने आते हैं लोग घर पे, तो वैसा वाला सीन होता है। तो लोन रिकवरी के लिए रिकवरी एजेंट्स भेजते हैं इनके घर में। अब घर में भेजते हैं, इनका एंसेस्ट्रल होम होता है, वहां पे जाके काफी ज्यादा गाली गलौच होती है, अभद्र भाषा का भी इस्तेमाल होता है। और यहाँ पे राहुल सिंह का कहना था कि इन्होंने मेरा डेफेमेशन किया है, सोसाइटी में भी मेरी इज्जत डाउन कर दी है ये सब फालतू काम करके। और बात यहाँ पे भी नहीं रुकती है, बैंक इनके अगेंस्ट में सिविल सूट भी कर देती है। फिर जब इनके पास समन्स आता है तब ये क्या करते हैं, डेफेमेशन केस फाइल कर देते हैं अगेंस्ट बैंक, और तब ये मैटर आता है Allahabad High Court में। अब गाइस यहाँ पे Allahabad High Court ने सबसे पहले तो ICICI bank के जो चेयरमैन है उनको टारगेट किया और उनसे कहा कि आप अपना पर्सनल एफिडेविट दीजिए और बताइए कि जब supreme court की रूलिंग है कि आप लोन के मैटर में जब रिकवरी एजेंट्स नहीं भेज सकते हो, तो रिकवरी एजेंट 2013 में इनके घर पे कैसे पहुंच गए? क्योंकि ये जो रिकवरी एजेंट भेजे गए थे, मैंने आपको बताया ना 2013 में भेजा गया था और उससे 6 साल पहले ही supreme court का ऑर्डर मतलब जजमेंट आ गया था कि रिकवरी एजेंट नहीं भेज सकते हो। और यहाँ पे कहीं ना कहीं ये जो कंप्लेनेंट है राहुल सिंह, इनका पक्ष भारी है, क्योंकि ये तो कोर्ट में डॉक्यूमेंट भी जमा कर चुके हैं ये दिखाते हुए कि इन्होंने लोन का पूरा पेमेंट कर दिया है विद इंटरेस्ट। तो फिर उसके बाद ये सारा नाटक क्यों हो रहा है, अब कोर्ट ये पूछ रही है। अब गाइस इस मैटर की अगली तारीख लगी है 10 जुलाई को। तो 10 जुलाई को क्या होता है मैं आपको बता दूंगा जैसी news आएगी। अब इसके बाद गाइस जो सिग्निफिकेंट खबर निकल के आ रही है वो पुणे एक्सीडेंट केस से निकल के आ रही है। ये केस तो बहुत ही ज्यादा गाइस पूरे देश भर में फैला हुआ है, बहुत ज़्यादा news में है। और इस इंसिडेंट को गाइज अभी हो गए लगभग 10-12 दिन हो गए हैं, लेकिन तब भी ये बहुत ज़्यादा news में है। अब इस केस में एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है, तो चलिए उसको डिस्कस करते हैं। तो गाइज खुलासा ये होता है कि इस पूरे केस में देखने को मिल रहा है कि कैसे अगर आपके पास पैसा है, पावर है, तो आप कैसे चीज़ों को, केस को मैनिपुलेट कर सकते हो। ये क्लियरली इस केस में देखने को मिल रहा है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अभी जो पुलिस कमिश्नर साहब हैं अमितेश कुमार जी, उन्होंने खुलासा किया है और कहा है कि ससून जनरल हॉस्पिटल नाम करके एक हॉस्पिटल है जहां पे ये जो टीनेज बच्चा है ना 17 साल का, जिसने वो ठोका था उन स्कूटी वालों को, सॉरी बाइक वालों को, तो इस बच्चे का ब्लड सैंपल इस हॉस्पिटल में लिया गया था और पाया गया है कि यहाँ पे इस एविडेंस के साथ टेम्परिंग हुई है। बेसिकली होता क्या है कि यहाँ पे जो डॉक्टर्स इसका ब्लड सैंपल लेते हैं, वो इसका ब्लड सैंपल लेने के बाद वो जो ब्लड सैंपल था उसको डस्टबिन में फेंक देते हैं और चीज़ों को कवर अप करने के लिए दूसरा कंटेनर लेते हैं, उसमें दूसरे आदमी का ब्लड सैंपल लेते हैं, उस पे नाम इस टीनेज जिस बंदे ने एक्सीडेंट किया था उसका नाम लिख के फॉरेंसिक लैब भेज देते हैं। और यहाँ पे ट्विस्ट ये होता है कि इतना बड़ा कांड इन लोगों ने कर दिया और इनका ये कांड पकड़ा जाता है। इस केस में अब ये जो दो डॉक्टर थे जो इन्वॉल्व थे वो सस्पेंड हो जाते हैं, एक प्यून भी इन्वॉल्व होता है वो भी निकाल दिया जाता है। अब गाइस इस कांड की वजह से ये लोग हैं ये भी इस केस के लपेटे में आ जाते हैं। इस केस में एडिशनल चार्जेस जुड़ जाते हैं। कौन से जुड़ जाते हैं? क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, क्योंकि ये कॉन्स्पिरेसी हुई थी, फॉर्जरी ये भी हुआ, और इसके साथ ही साथ डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडेंस भी हुआ। तो गाइस ये बहुत बड़ा अपडेट है इस केस में। अब चलिए बात कर लेते हैं इस केस में अभी तक कौन अरेस्ट हो चुका है। तो वो जो बच्चा ठोका था वो तो अरेस्ट है, अभी तो ऑब्जर्वेशन होम में है। हालांकि इससे पहले जब वो पकड़ा गया था तो जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड ने इसको बेल दे दिया था। अब बेल की जो कंडीशंस थी वो भी गाइस बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल थी, जैसे ऐसे लिख के आना 15 दिन के लिए, ट्रैफिक पुलिस के साथ काम करना ताकि तुमको ट्रैफिक रूल्स रेगुलेशंस के बारे में पता चले। ये ऐसी कुछ वेग सी कंडीशंस थी जिसको नेशन एक्सेप्ट नहीं कर पाया। बहुत ज़्यादा इसका ट्विटर पे भी ट्रेंड चला, बहुत लोगों ने क्रिटिसाइज किया, तो बाद में जाके कोर्ट ने इस बेल को कैंसिल कर दिया। प्लस जो बच्चे के वकील थे वो भी कोर्ट में कहते हैं कि बच्चा अगर ये बाहर रहेगा तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि बाहर के लोग इसको पकड़ के पीट देंगे, तो इसकी जान को खतरा है, तो इसको ऑब्जर्वेशन होम में डाल दो, और इसको ऑब्जर्वेशन होम में डाल दिया गया। इसके अलावा अब इनके बच्चे के जो पिताजी हैं, बताया जा रहा है ये बहुत ही बड़े प्रोमिनेंट बिल्डर हैं पुणे में, बहुत पैसा है, बहुत पावर है। रिपोर्ट्स तो ये भी आई थी कि इनका माफिया से भी कनेक्शंस हैं। प्लस जो ये जो लड़का है जो एक्सीडेंट में इन्वॉल्व है, इसके जो दादाजी हैं वो भी उनका कनेक्शन बताया जा रहा है कि काफ़ी पहुंचा हुआ है। तो गाइज इस केस में इनके जो पिताजी हैं, इनके जो दादाजी हैं, उनको भी अरेस्ट कर लिया गया है। पिताजी को बेसिकली इसलिए अरेस्ट किया गया है क्योंकि वो अपने चाइल्ड को लेकर नेग्लेक्ट थे। प्लस ये जो फॉल्स एविडेंस वाला मैंने आपको मतलब वो एविडेंस फैब्रिकेशन के बारे में जो भी बताया कि जो ब्लड सैंपल ये सब इधर उधर हुआ, उस केस में भी इनके ऊपर चार्जेस बढ़ा दिए गए हैं। प्लस इस बच्चे के जो दादाजी हैं उनको भी अरेस्ट किया गया इस केस में, क्योंकि कहीं ना कहीं ये पाया गया कि ये जो दादाजी हैं, ये जो बच्चे के साथ मतलब जब एक्सीडेंट हुआ था तो बच्चे के साथ ड्राइवर भी था। अब ड्राइवर था नॉन ड्राइविंग सीट पे, ड्राइविंग सीट पे बच्चा था, बच्चे ने कर दिया एक्सीडेंट। तो दादाजी कह रहे हैं इस ड्राइवर से, जो एलिगेशन लगाए जा रहे हैं कि तुम ये जो एक्सीडेंट हुआ इसका पूरा इल्जाम अपने ऊपर ले लो, अपने सर पे ले लो, कह दो जाके कि तुम गाड़ी चला रहे थे, अगर तुम ऐसा करते हो तो तुमको बहुत ज़्यादा पैसा मिलेगा, रिवॉर्ड मिलेगा एटसेट्रा, ये सारी चीज़ें बताई जा रही हैं। अगर तुम ऐसा नहीं करते हो तो हम तुमको बर्बाद कर देंगे। मतलब कुल मिला के यहाँ पे जो सिचुएशन बताई जा रही है डू और डाई वाला। तो ये पूरा केस अभी इस समय ऐसे चल रहा है गाइस। और ये जो दादाजी थे उनको अरेस्ट कर लिया गया on the charges of kidnapping and wrongful confinement of the driver, जिसको ये धमका रहे थे। तो गाइज अभी तक यही डेवलपमेंट्स इस केस में, इसके बाद जो भी डेवलपमेंट आएगा वो भी मैं आप तक पहुंचा दूंगा। तो गाइज यही सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपडेट्स थे। I hope आपकी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कुछ आपका अगर सुझाव हो या अगर आपको कुछ कहना हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कह सकते हो। बाकी ऐसी और भी वीडियोस के लिए डेली बेसिस पे आप सब्सक्राइब कर लीजिए LLB वाला को। बाकी स्टे सेफ, जय हिंद।